जय हिंद दोस्तों and welcome back to Success Plus Academy. दोस्तों, भारत में विमेन एम्पावरमेंट को लेके सरकार, एनजीओज और कल के जो वर्डिक्ट ने Supreme court ने एक वर्डिक्ट दिया, उसमें Supreme court ने वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर भी एक बहुत बड़ी बात कह दी। जी हाँ, वो यूएसए जो कि खुद को लीडर बताता है हर चीज़ में, जहाँ पे abortion लीगल नहीं है, तो दोस्तों कल Supreme court ने भारत में अनमेरिड वीमेंस के लिए भी abortion को लीगल किया, उसके कुछ प्रोविजंस बताए और उसको कैसे एमटीपी एक्ट से रिलेट किया, ये सारी बातें आज आपको इस लेक्चर में जानने को मिलेगी। दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपने कॉन्टेक्स्ट से कि अपना आज का कॉन्टेक्स्ट क्या रहने वाला है। सबसे पहले Supreme Court of India recently ruled that all women, all women में दोस्तों मैरिड एंड अनमेरिड दोनों आती है, irrespective of their marital, marital status, मतलब वो शादीशुदा है या नहीं है, जो कि मैंने आपको बता दिया, मैरिड अनमेरिड दोनों are entitled to legal abortion as permitted under the MTP rules, medical termination of pregnancy rules. ये बताया दोस्तों। तो इस लेक्चर में आप ये भी समझोगे कि एमटीपी रूल्स क्या है, उसकी, उसका जो सेक्शन थ्री ए है वो जैसे मैरिटल रेप होता है उसके अंडर में लाया गया है, और थ्री बी जो है वो अनमेरिड वीमेंस के लिए बताया गया है। बहुत सारी चीज़ें दोस्तों उसमें बताई गई है। अब ये वर्डिक्ट आया कैसे दोस्तों? एक 25 साल की महिला जो मणिपुर से हैं, उन्होंने बताया कि वो एक कंसेंशुअल रिलेशनशिप में थी एक व्यक्ति के साथ, उसके बाद वो प्रेग्नेंट हुई, तो उसके बाद में उस व्यक्ति ने उनसे शादी करने से मना कर दिया और उसके बाद उन्हें abortion करवाना था। तो दिल्ली हाई court गई दोस्तों, तो दिल्ली हाई court ने उन्हें मना कर दिया, दिल्ली हाई court ने उन्हें मना किया। उसके बाद में वो गई Supreme court, और Supreme court का दोस्तों उसी पे आज वर्डिक्ट आया है। दोस्तों आपका सारा कंटेक्स्ट समझ में आ गया होगा। अब चालू कर लेते हैं अपन। सबसे पहले लीगल प्रोविजंस क्या है इंडिया में जो है, अ, अपने abortion के लिए। तो abortion दोस्तों सबसे पहले बात आ जाती है अपने लीगल प्रोविजंस में, section 312 of the Indian penal code. इन्होंने कहा है कि अगर कोई व्यक्ति abortion करवाता हुआ पाया जाता है या फिर कोई महिला abortion करवाते हुए पाई जाती है तो वो क्रिमिनलाइज होगा दोस्तों, ये क्रिमिनल ऑफेंस होगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों to save the women life. अब इसमें दोस्तों सजा का प्रावधान है, इसमें कुछ फाइनेंशियल जो है रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, जो फाइनेंशियल सजा भी है, आर्थिक दंड का भी प्रावधान है, और उसके अलावा दोस्तों up to 3 years of jail, 3 साल तक की जेल उस महिला या उस पुरुष को हो सकती है। फिर इसको दोस्तों आगे 1971 में एमटीपी एक्ट से जो है रिप्लेस किया गया। एमटीपी एक्ट क्या कहता है? एमटीपी एक्ट कहता है was introduced to liberalise access to abortion. Liberalise दोस्तों, since the restrictive criminal provision was leading to women unsafe and dangerous method for termination of pregnancy. अब दोस्तों इसको क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया, सबको पता पड़ गया क्रिमिनल ऑफेंस है। तो आप जानते हो भारत में जो है एक रूल को तोड़ने का नया रूल कैसे बनाया जाता है, इस ये कोई छुपा नहीं है। तो जब उसको क्रिमिनल ऑफेंस बताया गया तो उसके बाद में भारत में क्या हुआ, पुरुषों और महिलाओं ने जो है उस रूल को बाईपास करके abortion करवाना चालू कर दिया, जो कि अनसेफ था उस महिला की जो है हेल्थ के लिए। तो अब इसमें दोस्तों आदमियों का तो फ़र्क पड़ता नहीं है, फ़र्क सीधे सीधे हेल्थ के पे किस पे पड़ता है, महिला पे। और दोस्तों देश की महिला जितनी सशक्त होगी वो देश उतना सशक्त होगा, ये आप सुनते आए हैं, ये आप रियलाइज़ करते आए हैं। तो उसके लिए दोस्तों फिर प्रावधान लाए गए एमटीपी एक्ट के अंदर कि हाँ abortion हो सकता है, लेकिन कब कब हो सकता है ये एमटीपी एक्ट ने बताया। तो अब अपन जान लेते हैं दोस्तों एमटीपी एक्ट क्या कहता है।
एमटीपी एक्ट कुछ रूल्स बताता है क्या? It allows termination of pregnancy by legal medical practitioner in two cases. Legal medical practitioner मतलब दोस्तों जिसके पास में एमबीबीएस की डिग्री हो, जो कि हाँ गायनेकोलॉजिस्ट हो, मतलब आप सीधे सीधे ये समझिए वो सड़क छाप डॉक्टर नहीं हो, सीधी सीधी बात ये है, आपको मतलब ढंग के डॉक्टर से बात करनी पड़ेगी। क्या पहला आता है दोस्तों ट्वेल्व वीक ऑफ कंसेप्शन, मतलब एक डॉक्टर का ओपिनियन लेके आप बारह वीक के कंसेप्शन को मतलब, तो दोस्तों ये पहला केस है, मतलब जब आपकी प्रेगनेंसी को बारह हफ्तों तक का समय हुआ है तब आप एक डॉक्टर का ओपिनियन लेके abortion करवा सकते हैं, ये एक्ट का पहला प्रोविजन कहता है। अब इसमें एक डॉक्टर का ओपिनियन मतलब अगर वो महिला किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाए, उससे सलाह ले कि हाँ मुझे बारह हफ्ते हुए हैं कंसीव किए हुए, क्या abortion सही रहेगा मेरे लिए, और अगर वो डॉक्टर हाँ बोल देता है तो बिल्कुल वो abortion किया जा सकता है। अब दोस्तों इसका दूसरा केस क्या आता है? दूसरा केस आता है बारह से बीस हफ्ते का। इसमें भी वही चीज़ है दोस्तों, आपको एक नहीं आपको अलग-अलग दो डॉक्टर से सलाह लेनी है, अगर वो हाँ बोलते हैं तो बिल्कुल आप abortion करवा सकते हो। ये दोस्तों इस एमटीपी एक्ट में ये मेजर दो बड़ी बातें पुराने वाले एक्ट में थी। अब दोस्तों बात उठती है कि डॉक्टर किस हिसाब से बताएंगे कि हाँ आप कंसीव किए हुए बेबी को अबॉर्ट करवा सकते हो या फिर आप abortion करवा सकते हो, डॉक्टर्स किस बेसिस पे ये बताएंगे? तो बस वही बात है, क्या डॉक्टर क्या बोल के ओपिनियन देंगे? सबसे पहले if the continuance of the pregnancy would involve a risk to the life of the pregnant women, अगर उस प्रेग्नेंट वीमेन की जो है उस बेबी कंसीव करने से उसके लाइफ पे कोई असर पड़ता है तो उसको लेकर के, या फिर a grave injury to her physical और मेंटल हेल्थ, इन दो केसेस में दोस्तों वो abortion के लिए हाँ बोल सकते हैं। और दूसरा सब्सटेंशियल रिस्क, मतलब अगर जो बच्चा पैदा होने वाला है वो बहुत ज़्यादा फिजिकली या मेंटली एबनॉर्मल हो, या फिर इस दुनिया में मतलब अगर वो आता है तो उसको बहुत सारे कष्ट भोगने पड़े, ये सारी चीज़ें देखते हुए, या फिर वो बहुत ज़्यादा हैंडीकैप्ड हो इतना कि वो शायद मतलब जी रहा है तो उसका जीना भी उस पर भारी पड़ जाए, इन सब केसेस को देखते हुए वो abortion के लिए बिल्कुल हाँ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था पुराना वाला एमटीपी एक्ट। अब दोस्तों 2021 में पार्लियामेंट इसमें एक अमेंडमेंट करती है। वो अमेंडमेंट क्या है दोस्तों? वो अमेंडमेंट है कि the parliament amended the law and allowed for a termination under the opinion of one doctor for pregnancy up to twenty weeks. For pregnancies between twenty and twenty four weeks the amended law requires to opinion of two doctors. अब दोस्तों 20 वीक तक का बढ़ा दिया, जो 12 वीक तक का समय था उसको 20 तक कर दिया, और फिर 20 से 24 वीक तक में दो डॉक्टर की सलाह से हो जाएगा। और दोस्तों इसी अमेंडमेंट में लिख दिया था फॉर ऑल वीमेन। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, ये इसलिए क्योंकि SC ने दोस्तों इसी के बेसिस पे जो है अपना निर्णय दिया है। SC ने क्या कहा है, ऑल वुमेन, मतलब ऑल वुमेन में जो है मैरिड भी आती है, अनमैरिड भी आती है। मैरिड जो मैरिड वीमेन को भी अधिकार है और अनमेरिड को भी अधिकार है, इस पे SC ने कुछ कहा है। तो अब अपन वही जान लेते हैं कि स्पेसिफाइड रूल्स, फिर से वही बात है, अब जो three B of M T P act है ये क्या कहता है, सबसे पहली बात ये आ जाती है, किस बारे में है ये? ये दोस्तों उनके लिए जो 20 से 24 वीक तक की प्रेग्नेंट थी, अब उनको किस किस सिचुएशन में अलाउ किया जाएगा, किस किस सिचुएशन में उन्हें abortion अलाउ किया जाएगा। तो सेक्शन 3 ऑफ द एक्ट क्या कहता है, 24 वीक तक की महिलाओं के लिए survivor of a rape and a sexual assault. दोस्तों ये अब भारत की वो है, आपको ये देख लीजिए, यही हकीकत है कि यहाँ पे हर, आप देख लीजिए हर मिनट में बहुत सारी महिलाओं का रेप हो रहा है। और इसमें से अब राजस्थान इसमें नंबर 1 पे, हालांकि राजस्थान सरकार कह रही है कि इसमें 56% केस झूठे हैं, लेकिन दोस्तों इससे कहकर बचा नहीं जा सकता, आपको हकीकत पता है, सबको हकीकत पता है। तो अगर कोई रेप सर्वाइवर है या फिर सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर है तो उसका abortion लीगल होगा। फिर दोस्तों अगर वो कोई माइनर है, अब माइनर में भी दोस्तों आपको ये पता है कि पॉस्को एक्ट के तहत उसकी आइडेंटिटी रिवील नहीं की जा सकती किसका abortion हो रहा है। इसको भी दोस्तों SC ने इस बार के वर्डिक्ट में अपने शामिल किया है। फिर दोस्तों उसके बाद में चेंज ऑफ मैरिटल स्टेटस, मतलब कि अगर कोई महिला प्रेग्नेंट हुई और उसके बाद में उसके हस्बैंड ने या फिर उसके पार्टनर ने उससे तलाक दे दिया या फिर उसको छोड़ दिया या फिर उसकी डेथ हो गई, विडो हो गई वो महिला, या फिर वो छोड़ चुका है, डाइवोर्स हो गया है, तो इस केस में भी जो है abortion अलाउ किया जाएगा। फिर दोस्तों अगला केस है mentally ill women including mental retardation. अगर कोई महिला मेंटली इल हो जाती है या फिर मेंटली इल है, उसके बाद में उसने बेबी कंसीव किया है, तो उसको भी abortion अलाउ किया जाएगा। फिर दोस्तों अगला आ जाता है, अगला दोस्तों आ जाता है कि इसमें अगर जो बच्चा है वो पैदा होने के बाद, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि वो पैदा होने के बाद इस दुनिया में रहने लायक ना रहे या बहुत ज़्यादा इल हो फिजिकली, मेंटली या फिर बहुत ज़्यादा हैंडीकैप्ड हो, तो उसके भी बेसिस पे abortion किया जा सकता है। फिर आगे आ जाता है दोस्तों women with pregnancy in humanitarian settings और डिजास्टर और emergency situation as may be declared by the government. ये क्या कहता है, जैसे दोस्तों कोई ऐसी बीमारी आ जाए जिससे कि जो बेबी है उसकी हेल्थ पे बहुत ज़्यादा असर पड़ जाए और उसकी वजह से वापस से ये इससे ऊपर वाला जो अपन ने पढ़ा था वो लागू हो जाए, तो इस केस में भी गवर्नमेंट जो बोले कि हाँ, गवर्नमेंट ने ऐसे बोल दिया कि हाँ इस बीमारी को अगर प्रेग्नेंट वीमेन को हो जाती है तो उससे जो बेबी है, जो कंसीव किया हुआ बेबी है, उस पर असर पड़ सकता है, तो उसको भी दोस्तों अबॉर्ट किया जा सकता है। फिर आ जाता है while the law recognise change in circumstances of the relationship status between a pregnant woman और her spouse in the case of divorce and widowhood if does not ease the situation और अनमेरिड वुमेन। तो दोस्तों ये वाला जो एक्ट था ये पूरा, ये अनमेरिड वुमेन के लिए नहीं था कहीं पे भी। तो अब SC ने क्या किया है, supreme court ने, ऑनरेबल supreme court ने क्या कहा है, ये अब इस पे भी लागू होगा। SC on current issue. Court ने कहा कि दोस्तों जो 1970 का एक्ट है वो मैरिड वीमेन के लिए तो है, ठीक है, बिल्कुल सही है, लेकिन जो आपने अमेंडमेंट किया था उसमें तो आपने ये लिखा था ना all women entitled to safe and legal abortion, तो ऑल में तो मैरिड भी आ गई और अनमेरिड भी आ गई, तो फिर इसको तो आपको शामिल करना चाहिए। तो उसके बाद दोस्तों जो बेंच थी, जो डी वाई चंद्रचूड़ जो जज हैं हमारे, उनके अंडर में जो बेंच बैठी थी, 3 जजों की बेंच थी दोस्तों ये, उनके अंडर में जो बेंच बैठी थी उन्होंने दोस्तों कहा कि artificial distinction between married and unmarried women can't sustain and that women must have autonomy to have free exercise of these rights. अब, अब अगर आपने उनको राइट्स दिए हैं, पार्लियामेंट ने लॉ बना दिया है, तो आप मैरिड और अनमेरिड बोल के बच नहीं सकते ज़्यादा दिनों तक। फिर दोस्तों उन्होंने आर्टिकल 21 की बात फिर से कर दी। दोस्तों ये बहुत खास बात है Supreme court की कि Supreme court के पास में जब भी ऐसे केसेस आते हैं तो supreme court आर्टिकल 19, आर्टिकल 21 इनकी दोस्तों जो बात है हमेशा करता है। और दोस्तों इसी वजह से अपने पूरे संविधान का सबसे महत्वपूर्ण आर्टिकल बन जाता है आर्टिकल 21, जो हमें देता है दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों अगर आपने आर्टिकल नहीं पढ़ा है तो हमारी आर्टिकल सीरीज भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, आप वहां जाके इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में समझ सकते हैं। तो दोस्तों आर्टिकल 21 की बात की और court ने कहा right to choose contraception, the number of children, दोस्तों पहला द नंबर ऑफ चिल्ड्रन दूसरा, and whether or not to abort have been taken without the influence of social factors. तीन नम-, तीन चीज़ें दोस्तों जो है सोशल फैक्टर के बिना ही चूज़ की जानी चाहिए, क्योंकि राइट टू चूज़ वीमेन को भी है, मैन को भी है, लेकिन यहाँ पे बात अपन वीमेन की कर रहे हैं। तो दोस्तों वीमेन को ये राइट है कि वो ये चूज़ कर सके, ये डिसाइड कर सके कि उसको कितने बच्चे करने हैं, उसको कौन सा कॉन्ट्रासेप्शन यूज़ करना है और उसको बच्चे को, बेबी को अबॉर्ट करना है या नहीं करना है। ये सारे दोस्तों जो अधिकार है वो महिलाओं को मिलने चाहिए किसी भी सामाजिक बंदिशों के बिना। ये दोस्तों कल के वर्डिक्ट में Supreme court ने कहा। दोस्तों बहुत ही बड़ा वर्डिक्ट था। फिर उसके बाद में उन्होंने कहा कि इसको लीगल करने के पीछे का उन्होंने तर्क दिया कि अगर दोस्तों कोई महिला है वो अनवांटेड प्रेगनेंसी में आ जाती है तो दोस्तों उस वो मेंटली सही नहीं रह पाती, और जब वो मेंटली सही नहीं रह पाती तो दोस्तों उसका असर जो है उसके भ्रूण पे, उसके जो बेबी उसने कंसीव किया उस पर भी पड़ता है। तो दोस्तों इसका बोल के Supreme court ने कहा कि इससे जो मेंटल वेलबींग ऑफ मदर है उसका कितना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है बेबी पे, उसके हिसाब से भी हमें abortion को लीगल करना चाहिए। फिर दोस्तों बेंच ने एक और कहा, किसका एग्जाम्पल दिया, उन्होंने एग्जाम्पल दिया ब्रिटिश मेडिकल जर्नल का। उसमें कहा कि सिक्सटी, उसमें दोस्तों ये है डेटा कि 67% ऑफ abortion वर अनसेफ। तो अगर अनसेफ abortion हो ही रहे हैं, मतलब abortion हो ही रहे हैं, तो उसको क्यों ना लीगल किया जाए ताकि ये जो अनसेफ abortion है जो महिलाओं की हेल्थ पे गलत इफेक्ट डाल रहे हैं उसको कम किया जा सके। इसको लेकर के दोस्तों SC ने बहुत बड़ा वर्डिक्ट कल दे दिया है। By denying access of safe abortion will increase people resorting to unsafe abortion, यही मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों इससे होगा क्या, इतना ही नहीं दोस्तों, अब इसके बाद में Supreme court ने एक और चीज़ कही मैरिटल रेप पे। इस पे दोस्तों उन्होंने कहा शादीशुदा महिला भी के साथ भी रेप हो सकता है। अब वो रेप किस हिसाब से हो सकता है? The court first time recognise the marital rape. दोस्तों पहली बार court ने यहाँ पे रिकॉग्नाइज किया है कि हाँ मैरिटल रेप नाम की चीज़ होती है। इससे पहले दोस्तों हमारी पार्लियामेंट 2015 में मना कर चुकी है, 2018 में मना कर चुकी है, 19 में मना कर चुकी है और अभी रिसेंटली 21 में मना कर चुकी है कि अगर हम मैरिटल रेप के लिए कोई कानून लाते हैं तो इससे शादी पर असर पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों अब भारत में शादी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होती है, आपको पता है, तो उसके हिसाब से जो पार्लियामेंट है इससे बच रही है क्योंकि उसको थोड़ा सा वोट वगैरह भी देखने हैं। फिर उसके बाद में आ जाती है दोस्तों अब यहाँ पे नॉन कंसेंसुअल प्रेगनेंसी। अगर कोई शादीशुदा महिला है और उसके साथ में नॉन कंसेंसुअल प्रेगनेंसी हो रही है तो वो भी दोस्तों रेप माना जाएगा और उसको भी abortion की श्रेणी में लाया गया है सेक्शन थ्री ए के अंडर में।
किसके? एमटीपी एक्ट के सेक्शन थ्री ए के अंडर में। फिर दोस्तों पॉस्को एक्ट के तहत Supreme court ने एक और चीज़ बोली कि पॉस्को एक्ट के तहत होने वाले abortion में किसी का भी नाम रिवील नहीं किया जा सकता, कि जो भी जो सर्वाइवर है उसका नाम रिवील नहीं किया जाएगा, ये दोस्तों Supreme court ने कहा है। तो ये सारी बातें थी दोस्तों। ये एमटीपी पुराना एक्ट था, जो नया एक्ट था वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों जो विमेन एम्पावरमेंट है उसके लिए बहुत बड़ा कदम होने वाला है और हम यूएसए को दोस्तों यहाँ पे बता सकते हैं कि विमेन एम्पावरमेंट कैसे किया जाता है, क्योंकि यूएसए में दोस्तों महिलाओं को क्या है, धरना प्रदर्शन करना पड़ रहा है abortion को लीगल करवाने के लिए। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर, उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। अगर आपको समझ में आया है, लेक्चर समझ में आया, पसंद आया है, तो दोस्तों लेक्चर को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दोस्तों शेयर करके ये इन्फॉर्मेशन और भी लोगों तक पहुंचाइए। दोस्तों ये हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, यूट्यूब एंड इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो करेंगे तो आपको टुडे इन हिस्ट्री की एक सीरीज देखने को मिलेगी, जहां पे आपको रेगुलरली आज का दिन इतिहास में क्यों याद किया जाता है वो जानने को मिलेगा, जो कि आपके लिए किसी भी एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकता है। दोस्तों टेलीग्राम पे आपको रेगुलर क्विज देखने को मिलेगी जो कि आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो दोस्तों इस वजह से मैं चाहूँगा कि आप हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों ये था आज का लेक्चर, उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।